UAPA पर बहस चल रही थी अमिशा ने कुछ ऐसा बोला कि सब हस पड़े नमस्कार राजसवा में लंबी बहस के साथ ही UAPA Unlawful Activities Prevention Act संशोधन बिल पास हो गया पक्ष में पड़े 147 वोट विरोध में पड़े 42 और अब ये बिल जाएगा राश्ट्रे के पास कानून बनाने के लिए क्यूंकि लोकसवा से पहले ही पास हो चुका है अब जब इस बिल को राजसवा से पास करना था तो राजसवा में बिल को पेश किया गया ग्रैम मंतरी हमेशा बोले आतकवाद के किलाफ लड़ाई लड़ने के लिए हमें एक जूट होकर इस बिल का समर्थन करना होगा लेकिन विपक्ष भी तो है उसने हां गामा क्या विरोध किया और सबसे बड़ा विरोध किया कॉंग्रस ने सांसदिक विजे सिंगने बोले इस तरह से किसी व्यक्ति को आतकवादी घोशित करना गलत है आप लोग सबसे प पनी नहीं था लेकिन वो अमिद शानी क्रेक किया था इसलिए सब लोग खिल खिलाने लगे खैर इसके बाद भी वाद विवाद हुआ दोनों पक्षों ने अपनी अपनी बात रखिए फिर वोटिंग के जरिये बिल पास हो गया अब बिल पास हुआ तो खासित भी जान ली अगर वो किसी ऐसे संगठर का हिस्सा है जो आगे आतगवाद फैलाने की तयार कर रहा हो अगर वो किसी ऐसे संगठर का हिस्सा है जो आतगवाद को भड़ावा देता है इसके लावा बिल ने एन आई ए और को भी ताकत दी है एन आई ए कोन किसी राज्या में अतंकी पुलिस रेंक के दिकारी हो सकते हैं बिल के कानून बन जाने के बाद ऐसे मामलों की जान एन आई एक इंस्पेक्टर रेंक के अफसर भी कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारे ये जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं लाइक और शियर जरूर की जो रागे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हाई रोट ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद